DD Kisan, बदलते भारत की शान।
योग जीवन जीने का नियम और संयम है, लेकिन योग हमें बांधता नहीं है, बल्कि हमें मुक्त करता है, ताकि हम विश्व के सभी प्राणियों को प्रेम और शांति के भाव से देख सकें। तो आइए पूरे विश्व में शांति और प्रेम के संदेश को फैलाने के लिए इस 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से क्यों ना हम योग अभ्यास की शुरुआत करें। और जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, योगा से ही होगा। स्वस्थ रहो, मस्त रहो, आत्म नमस्ते।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत चौपाल चर्चा में। मैं हूं मुकुल शर्मा। चौपाल चर्चा में आज हम पहुंचे हैं गाजियाबाद के कनौजा गांव में, जहां पर खासतौर से हम बात करेंगे कम जोत में कैसे हमारे किसान अधिक लाभ ले सकते हैं। तो चलिए कार्यक्रम की हम शुरुआत करें, लेकिन उससे पहले नजर डाल लेते हैं एक खास रिपोर्ट पर।
छोटी जोत और कम भूमि से भी किसान अधिक उत्पादन ले सकते हैं। पारंपरिक रूप से किसान अपने कम भूमि क्षेत्रफल से परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करता रहा है। किसानों की सुविधा और अधिक आय के लिए एकीकृत कृषि प्रणाली विकसित की गई है। इस प्रणाली का अर्थ है खेत के हर क्षेत्र का बेहतर इस्तेमाल। कम क्षेत्र में फसलों के साथ साथ मशरूम, फल, सब्जियां, अंडे, दूध और शहद पैदा कर सकते हैं। एकीकृत खेती का मूल है कि किसान जमीन का अधिकतम इस्तेमाल कर सके। एकीकृत खेती प्रणाली में एक घटक से बचे उत्पाद और अवशेषों को दूसरे घटक में उपयोग में लाया जा सकता है। मुर्गी पालन में पोल्ट्री बीट को मछलियों के भोजन के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। पोषक भोजन से मछली उत्पादकता में तो वृद्धि होगी, साथ ही तालाब के पानी को सिंचाई के लिए प्रयोग में लाने से खाद प्रयोग में कमी आएगी। तालाब के आसपास पशुपालन कर दूध से भी मुनाफा पाया जा सकता है।
ये रिपोर्ट आपने देखी और जाना किस तरीके से अगर किसान चाहे, जोत भले ही कम हो, छोटी हो, लेकिन उसमें भी भरपूर उत्पादन लेके, अच्छी उपज लेके वो अच्छा लाभ ले सकते हैं और किस तरीके से हमारे किसान हैं अपने लाभ को बढ़ाएंगे। अब आइए चर्चा की हम शुरुआत करें, लेकिन उससे पहले हमारे साथ आज इस चर्चा में जो शामिल हो रहे हैं खास मेहमान, उनसे हम आपका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर RS Verma जी, जो कि जिला कृषि रक्षा अधिकारी हैं गाजियाबाद के। साथ ही मौजूद हैं डॉक्टर अनंत कुमार जी, जो कि उद्यान की वैज्ञानिक हैं कृषि विज्ञान केंद्र गाजियाबाद में। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत और साथ ही स्वागत हमारे साथ जो कनौजा गांव के किसान आज यहाँ पर जुटे हैं। और जैसा हमने कहा कि जब भी हम बात करते हैं जोत क्योंकि लगातार छोटी होती जा रही है, ऐसे में विकल्प हमारे पास क्या बचता है जिससे किसान को अधिक लाभ हो सके।
हम कम जोत में जो है कौन कौन सी फसलों का आज चयन करें जिससे हमें ज़्यादा आय प्राप्त होती है, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं। जितनी भी हमारी औद्यानिक फसलें हैं, चाहे वो हमारी सब्जी वाली फसलें हों, चाहे फल वाली हों, चाहे वो फूल वाली फसलें हों, अगर हम उन फसलों का चयन अगर हम करते हैं, साथ ही साथ हमें ये भी देखना है कि हमें दिल्ली के नज़दीक कौन सी सब्जी, कौन से फल की ज़्यादा डिमांड है, उसके जो है चयन अगर हम करते हैं तो उससे जो है हमें और ज़्यादा फ़ायदा होता है। जैसे हम सब्जियों की अगर बात करें तो हम जितनी भी कद्दू वर्गीय सब्जियां हैं, जो बेल वाली सब्जियां हैं, उसकी हम समय से बुआई कर सकते हैं। साथ ही साथ हम भिंडी की बुआई कर सकते हैं। और जो हमारे फलदार वृक्ष हैं, जैसे हम पपीते की बात करते हैं, तो इस समय हम पपीते की भी रोपाई कर सकते हैं। और इन सब्जियों की हम इस तरह से हम कर सकते हैं तो हमें कम क्षेत्र से जो है वो ज़्यादा फसलें और ज़्यादा इनकम हम लोगों को मिल सकती हैं। तो हमें ऐसी फसलों का हमें चयन करने की आवश्यकता है।
जी बिल्कुल, एक विकल्प आपने यहाँ पर बताया कि किसान किस तरीके से जिस चीज़ की मांग हो उसकी खेती करें तो अच्छा लाभ यहाँ मिलेगा। डॉक्टर RS Verma, आपसे हम जानना चाहेंगे, एक चुनौती हमारे सामने रहती है जो खाद्य सुरक्षा है, उसको भी हमें सुनिश्चित करना है, लेकिन जोत लगातार छोटी होती जा रही है, ऐसे में कितना ज़रूरी कि हम इस बात को भी समझें, उपज तो अच्छी लेनी है, मुनाफा भी कमाना है, साथ ही जो खाद्य सुरक्षा हमें सुनिश्चित करनी है और उसके साथ साथ अब तो जिम्मेदारी पोषण सुरक्षा की भी हमारे सामने आती है, कैसे ये चुनौतियां हम पार पा सकेंगे?
लागत को कम किया जाए, उत्पादन को बढ़ाया जाए और जो हमारा उत्पादन है उसका लाभकारी मूल्य मिले। ये तीन जो है महत्वपूर्ण सिद्धांत होते हैं। और कम लागत कैसे किया जाए इसके प्रति और मार्केटिंग, यहाँ जो हम लोग NCR क्षेत्र में बैठे हुए हैं, गाज़ियाबाद में बैठे हुए हैं, तो मार्केटिंग की बहुतायत यहाँ पे होने के कारण मैं दो बिंदुओं पे विशेषकर सभी किसान भाइयों का ध्यान आकृष्ट करना चाहूँगा। कम लागत करने में हम लोग जैविक खेती की तरफ अगर अग्रसर हों, जो हमारा लागत रासायनिक कीटनाशकों से, रासायनिक उर्वरकों पर जो ज़्यादा से ज़्यादा व्यय हो रहा है, वो हम अगर जैविक की तरफ शिफ्ट करें तो इसका बहुत अच्छा मार्केट आजकल जो है डेवलप हो चुका है।
खासतौर से जब हम बात करते हैं विकल्पों की, इस बारे में डॉक्टर अनंत आपसे भी हम जानना चाहेंगे। सब्जी की खेती जो है, क्योंकि एक अच्छी खासी मांग इस क्षेत्र से निकल कर आती है, किसान लेते भी हैं, अच्छी उपज भी लेते हैं, गन्ने की खेती भी बड़े पैमाने पर की जाती है। तो क्या ये जो फसलें किसान यहाँ ले रहे हैं, यहाँ पर कितनी संभावनाएं हैं अपनी उपज को बढ़ाने की और उसके साथ साथ मुनाफे को भी बढ़ाने की?
इसमें हम पिछले लगातार 3 साल से हम काम कर रहे हैं कि हमें किसानों की आय दुगना कैसे करनी है। इसमें मैं आपको एक और जानकारी दे दूं कि ये हमारा जो एरिया है ये गन्ना बहुल्य एरिया है। हमारे किसान भाई गन्ना भी नहीं छोड़ना चाहते, तो हमें अब गन्ने के साथ ही जो है हमने अब ट्रायल करने स्टार्ट कर दिए हैं। इस गांव में भी मेरे कई ट्रायल चल रहे हैं। तो अब हम क्या कर रहे हैं, गन्ने की जो दूरी है उसे जो है हम 3 फीट 4 फीट पे हम करा रहे हैं और गन्ने के साथ जो है दूसरी अंतर से फसलें हम ले रहे हैं। जैसे हम अक्टूबर में जो गन्ना बोते हैं उसके साथ जो है कोल क्रॉप जो हमारी गोभी वर्गीय सब्जियां हैं उन्हें लगवाते हैं। और जैसे आप फरवरी की हम बात करें तो अगर हम इस समय की बात करते हैं तो इस समय गन्ने की दूरी हम 4 फीट रखें और गन्ने के साथ जो है हम भिंडी कर सकते हैं, हम खीरा कर सकते हैं, हम गेंदा कर सकते हैं। अगर हम उसके साथ दूसरी फसल लेते हैं तो आप देखिए कि ये हमारी लगभग 3 महीने में हमारी कंप्लीट हो जाती है फसल और इसमें जो है हमें अतिरिक्त आय कम से कम जो है 10 से 15 हज़ार रुपये नेट प्रॉफिट प्रति बीघा या 1 हेक्टेयर की बात करें तो लगभग हमारा 1 लाख से 1.25 लाख रुपए प्रति हेक्टेयर जो है नेट प्रॉफिट हमारे किसान भाइयों को हो जाता है।
लेकिन जब जोत हमारी छोटी होती चली जा रही है, ऐसे में किस तरह की सुविधाएं या प्रोत्साहन के लिए किसान, जैसे आपने जैविक खेती का उदाहरण हमें दिया था, इसके लिए क्या विभाग किस तरह की सुविधाएं किसानों को मुहैया करा रहा है?
प्रदेश सरकार के द्वारा जैविक कीटनाशकों पे 75% का अनुदान दिया जा रहा है, जैसे ट्राइकोडर्मा है, बिवेरिया बेसियाना है, सुडोमोनास, नीम ऑयल, मेटारिजियम, ये सब पे प्रदेश सरकार के द्वारा 75% का अनुदान किसानों को सीधे खाते में दिया जा रहा है। और जैविक खेती को बढ़ावा करने के लिए परंपरागत कृषि विकास योजना के तहत जो है 50-50 कृषकों का चयन करके उनके यहाँ वर्मी कंपोस्ट संरचना बनवा के उनको वर्म्स जो है, जो केचुए हैं उनको फ्री में दे के और उनको बढ़ावा देने के लिए जो है बहुत ज़्यादा इस समय कृषि विभाग के द्वारा कार्य किया जा रहा है। हम उन्नतशील प्रजातियों का चयन करते हैं। उन्नतशील प्रजातियों पर भी जो है प्रदेश सरकार के द्वारा प्रति क्विंटल के हिसाब से जो है अनुदान दिया जाता है,
यहाँ हमारे साथ जो किसान मौजूद हैं, इस बारे में उनका क्या मानना है या उनकी क्या प्रतिक्रिया है, या वो कुछ और भी अगर सवाल अपना करना चाहें तो वो कर सकते हैं।
हमारी हर फसल में समस्या है जी गायों की और बछड़ों की। ये बहुत ज़्यादा है, गेहूँ भी खा जाए, जितनी भी भिंडी सिंडी और खीरे सब खा जाए ये।
क्योंकि ये छुट्टा पशु कहीं और से बाहर से नहीं आते हैं। हमारी गायों के जो विदेशी नस्लों की गायें हैं उन्हीं के जो बछड़े हैं उन्हीं को छोड़ दिया जाता है, जिसके वजह से वो हमारी फसलों को नुकसान कर रहे हैं। लेकिन इन सबके एक गौ आश्रय, इन सबके समस्या के समाधान के लिए प्रदेश सरकार द्वारा, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा जो है बहुत अच्छा योजना चलाया गया है, गौ आश्रय केंद्र, और वहाँ हर एक गांव में, हर एक न्याय पंचायत में इन सब की जो है स्थापना की गई है। वहाँ पे पशुओं को ले जाकर वहाँ टैगिंग कराया जाता है, उनको खाने की, रहने की, पानी की पूरा प्रबंध कराया जा रहा है। इसमें पशुपालन विभाग पूरा लगा हुआ है।
जैविक खेती किस तरह से की जाए और उस जैविक खाद जो है उस किस तरह से तैयार किया जाए।
जैविक खेती जिन खेतों में करनी है उसमें जीवांश पदार्थ की मात्रा बढ़ाएं। ये हमें कम से कम जो है 0.8 से 1% तक जो है हमें इसे बढ़ाना है और उसके बाद जो है हमें जैविक खेती की तरफ बढ़ना है। और जब हम जैविक खेती करेंगे तो इसमें हमें ये भी देखना है कि जो जैविक खादें हैं उसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। जैसे हम कीटों को रोकने के लिए हम अपने घरों में जो मट्ठा है उसे जो है सड़ा के जो है उसे का स्प्रे करें। जैसे नीम ऑयल है उसका ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रे करें। जो नीम की निमोली है उससे भी जो है हम उसे कूट के और गाय मूत्र में मिला के जो है उसका स्प्रे करें, ताकि जो है हमें कीटों से जो है उसे सुरक्षा मिल सके।
जैसा डॉक्टर अनंत ने कहा कि समस्या है तो समाधान भी है, और उसके लिए हमारे कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विभाग, उनकी हर कोशिश यही रहती है कि किसान तक पहुंचा जाए और जो समस्याएं चल रही जा रही हैं उनका एक समाधान उनको मिल सके। फिलहाल चौपाल चर्चा में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए चौपाल चर्चा।
हर गांव पर नजर, हर तकनीक पर पकड़। खबर मौसम की हो या हो हाट बाजार, दिखाएंगे देश की प्रमुख हलचल और खेती किसानी से जुड़ी हर बात। देखिए किसान समाचार रोजाना दोपहर 1:30 पर और शाम 7 बजे।
तो ब्रेक के बाद पुनः आप सभी का स्वागत चौपाल चर्चा में। आज हम मौजूद हैं गाजियाबाद के कनौजा गांव में, जहां पर हम आज चर्चा कर रहे हैं कैसे जो जोत हमारी छोटी हो रही है, कम जोत है, उससे कैसे और अच्छा लाभ हमारे किसानों को उसके ज़रिए मिल सकता है। चर्चा को आगे बढ़ाएं, आइए उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं खास रिपोर्ट पर।
संसाधनों का बेहतर इस्तेमाल या लागत में बचत कर किसान आय को दुगुना करने में सफल हो सकता है। प्राकृतिक संसाधनों के किफायती उपयोग से किसान कम जोत में अधिक उत्पादन पा सकता है। फसल कटाई के बाद बचे हुए फसल अवशेष का प्रबंधन कर मिट्टी सुधार कर सकता है। फसल अवशेष प्रबंधन विकसित राज्यों में मात्र 10% किसान कर रहे हैं।
पोषक तत्व प्रबंधन के लिए फसल कटाई के बाद प्रौद्योगिकी प्रयोग से खेत दूसरी फसल के लिए तैयार किया जा सकता है। बहुफसली उपाय, फसल चक्र, उन्नत सिंचाई तकनीक अपनाकर किसान आय में वृद्धि कर सकता है। जैविक खाद, जैव उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग कर भूमि में पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ाई जा सकती है। प्रबंधन प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल को बढ़ाने के साथ लाभकारी फसलों और कृषि व्यवसायों को अपनाना होगा।
तो देखिए आपने रिपोर्ट और जाना किस तरह के विकल्प हमारे पास हैं और इन्हीं विकल्पों पर लगातार हम चर्चा भी कर रहे हैं। इस बारे में यहाँ डॉक्टर अनंत आपके साथ चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे।
गन्ने के साथ जो है दूसरी अंतर सस्य फसलें ले सकते हैं, जिससे जो है हमें अतिरिक्त आय प्राप्त होती है। जैसे मैं बात कर रहा था कि इस समय फ्रेंच बीन की अगर हम बात करते हैं तो गन्ना जो फरवरी में गन्ना लगता है उसके साथ हम फ्रेंच बीन लगा सकते हैं। ये मात्र जो है हमारी 70-75 दिन की क्रॉप होती है और उसी के बाद जो है उसके बाद उसी में जुताई कर देते हैं, दलहनीय फसल भी है। उसके साथ साथ हम भिंडी कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे हमारी कद्दू वर्गीय की बात हमने की थी, उसमें खीरा सबसे बढ़िया फसल है। और डॉक्टर साहब ने बात करी है वर्मा जी ने कि हमारे यहाँ इस समय जो जैविक का जो है बहुत बढ़िया स्कोप है और जैविक के लिए जो है हमें खरीदार भी यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल रहे हैं।
उपभोक्ता की बात अगर हम करें, क्योंकि मांग उतनी शायद निकल कर नहीं आती, लेकिन ना सिर्फ जो गुणवत्ता है इसका ख्याल रखना बेहद ज़रूरी, लेकिन जो विकल्प आपने सुझाए हैं, जो सब्जी फसलें हैं जो गन्ने के साथ हम ले सकते हैं, जो किसान हमारे साथ हैं उनका क्या मानना है इस बारे में, आइए उन्हीं से हम जान लेते हैं।
मैंने गन्ने के साथ में खीरा और लौकी लगाई थी पिछली साल, और दो पिछली साल गेहूं भी बोए थे। उसमें तो मुझे को मतलब सब्जी में तो बेनिफिट मिला ही मिला, उसके साथ साथ मेरे को गन्ने में मतलब ये मान लो कि जितना खर्चा मेरा गन्ने में लगा वो सारा सब्जी ने मेरे को दे दिया।
गन्ने की खेती के साथ फूल की खेती भी कर सकते हैं और फूल भी गन्ने की जो रकम लगेगी, कीमत लगेगी, हमें वो अदा कर सकता है।
फूलों की खेती है, जितना देखने में आकर्षक लगती है उतना ज़्यादा मुनाफा भी देती है। किसान ने ये भी बताया कि वो इसको कर रहे हैं और किसान अब जैविक खेती की तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही यहाँ डॉक्टर RS Verma आपसे हम जानना चाहेंगे, जो किसान है लगातार जुझारू रहते हैं, जागरूक रहते हैं, लेकिन क्या और ज़्यादा प्रोत्साहित करने के लिए कुछ और ऐसी योजनाएं हैं जिसके ज़रिए किसान उनसे जुड़ें और आगे बढ़ सकें, अपने लाभ को बढ़ा सकें?
क्योंकि किसान ही सभी योजनाओं का लाभार्थी होता है, सभी विभागों का लाभार्थी होता है, इसलिए हम किसानों के बीच में दो दो चरणों में हर एक प्रत्येक मौसम के पहले रबी में, खरीफ में दो दो चरण में 4-4 दिन का जो है सत्र चलता है। इसमें सभी हमारे कृषि, पशुपालन, उद्यान, मत्स्य, सहकारिता, ये सभी इनके जो है एक्सपर्ट होते हैं और पूरी जानकारी जो है उनको दी जाती है। पहले से ये प्रशिक्षित कराए जाते हैं, इनको प्रशिक्षण देने के बाद ये जो है किसानों के बीच में अपनी अपनी बातें रखते हैं। इसके साथ साथ हम लोग विकास खंड स्तरीय, न्याय पंचायत स्तर गोष्ठी और जिला स्तरीय जो है गोष्ठी के माध्यम से जो कृषि विभाग में संचालित योजनाएं हैं, इनके साथ साथ जो अन्य विभागों में संचालित योजनाएं हैं, इनका भी जानकारी देते हैं।
IPM के माध्यम से, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के माध्यम से हम किस तरह से रासायनिक दवाओं के दुष्प्रभाव से बच सकें और किस तरह से हम जैविक दवाओं के प्रति जो है आकृष्ट होकर अपने खेती में जो बहुत ज़्यादा लागत लग रही है उसको कम करें, इसके तरीकों को बताते हैं।
विकल्प क्या है वो लगातार हमारे विशेषज्ञ यहाँ सुझा रहे हैं इस बारे में, और जो किसान है उनका क्या मानना है आइए जान लेते हैं।
आय बढ़ाने के बजाय हमारी तो आय अब के इस फसल में जो घटी है। अब कैसे घटी है उसका कारण बताऊंगा मैं आपको। हमने एक खेत तैयार कराया रबी की फसल के लिए, यानी कि गेहूं बोने के लिए, लगभग 5-4.5 बीघे खेत, और उसकी जो है मतलब मांझा लगवाया, उसमें जुताई भी करवाई और उसका जो हमने पलेवा कर दिया। पहले तो उसमें ज्वार मतलब जो उसमें पड़ोस का जो पानी आ गया, उसका क्या समाधान करा जाए जो पड़ोस के खेत का पानी आ रहा है।
किसान भाई क्या करें, बिजली का बिल तो इतना हो गया, खेती खेती कम होती है तो बिल कहाँ से दें, हमें तो ये प्रॉब्लम है बस।
हमारे यहाँ गाय की प्रॉब्लम है, जिससे हमारी फसल घर में नहीं आ पाती। गाय का कुछ समाधान होना चाहिए।
तो देखिए, जाहिर तौर पर जो समस्याएं हैं वो भी यहाँ पर है, ना सिर्फ क्षेत्रीय स्तर की बल्कि कुछ ऐसे प्रयास हैं जो हमें करने होंगे। बिजली की जहाँ तक समस्या की बात की जाए, सरकार अपने स्तर पर प्रयास कर रही है। जो किसान है वो सोलर सिस्टम की अगर हम बात करते हैं उसको अगर अपनाएंगे तो काफ़ी हद तक उनकी लागत यहाँ भी कम हो सकेगी। लेकिन कई ऐसे विकल्प हैं जिन पर हमें और भी आगे चर्चा करनी होगी। फिलहाल चौपाल चर्चा में वक्त हो चला है यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइए, देखते रहिए चौपाल चर्चा।
रफ्तार के साथ मौसम के बदलाव की हर खबर, मौसम खबर लाइव देखिए सुबह 8 बजे और 10 बजे, दोपहर 12 बजे और 2 बजे।
तो ब्रेक के बाद पुनः आप सभी का स्वागत चौपाल चर्चा में। आइए चर्चा को हम आगे बढ़ाएं, उससे पहले नजर डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर भी।
प्राकृतिक संसाधनों का बेहतर इस्तेमाल कर किसान आय को दुगना करने में सफल हो सकते हैं। सौर ऊर्जा जैसे प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग से किसान कम खर्च में अधिक उत्पादन पा सकते हैं। सौर संयंत्रों पर किसानों को सरकारी सहायता प्रदान की जा रही है। ये संयंत्र कृषि और घरेलू खर्चों में भी कमी कर किसानों की आमदनी बढ़ाने में उपयोगी हैं। सौर ऊर्जा उपकरण और पंप लगाकर अपने खेतों की सिंचाई कर सकते हैं। कुसुम योजना की मदद से किसान अपनी भूमि पर सोलर पैनल लगाकर इससे बनने वाली बिजली का उपयोग खेती के लिए कर सकते हैं। किसान जमीन पर बनने वाली बिजली से देश के गांव में बिजली की आपूर्ति शुरू की जा सकती है। सौर ऊर्जा उपकरण लगाने के लिए किसानों को मात्र 10% राशि देनी होगी। सौर ऊर्जा उपकरण का अनुदान सीधा किसान के बैंक खाते में आएगा। सौर ऊर्जा संयंत्र बंजर भूमि पर लगाए जा सकते हैं। सौर उपकरणों की कीमत का 30% का किसान बैंक ऋण मिल सकता है। सोलर पंप पर लागत का 60% सरकारी अनुदान मिलेगा।
तो देखिए आपने रिपोर्ट, और यहाँ पर अब चर्चा को आइए आगे बढ़ाते हैं।
देखिए, अभी जो किसान भाई ने एक समस्या उठाई है कि इनके खेत में कोई पड़ोसी पानी काट गए, तो ये समस्या आपसी भाईचारा बढ़ाने की ज़रूरत है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और हर किसी को कहीं न कहीं ज़रूरत पड़ती ही रहती है, तो ये आपसी भाईचारा से ये सब चीज़ें जो है इन समस्याओं का समाधान किया जा सकता है।
जी बिल्कुल डॉक्टर वर्मा, जैसे आपने बताया, देखिए यहाँ पर जैसे जो हम बात कर रहे हैं चर्चा के ज़रिए, उद्देश्य इस चर्चा का यही कि जो समस्याएं हैं उनका समाधान हम कैसे निकाल सकते हैं, और अगर बिजली की जो समस्या यहाँ ग्रामीणों ने बताई उसका भी हम कह सकते हैं कि जो विकल्प है वो अब हमारे पास है सौर ऊर्जा के रूप में।
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सौर ऊर्जा जो है, सौर ऊर्जा के आजकल सोलर फोटोवोल्टिक पंप जो है विभाग के द्वारा अनुदान पे दिए जाते हैं, जो 3 हार्स पावर, 2 हार्स पावर और 5 हार्स पावर, इनके जो है ये जो है सोलर फोटोवोल्टिक पंप जो है दिए जा रहे हैं। कोई भी किसान भाई इनको ले ले और बिना बिजली के जो है उनके खेतों की सिंचाई भी हो जाएगी और साथ साथ रात में बल्ब जलाने के लिए आपको रोशनी की भी व्यवस्था हो जाएगी। तो इससे बहुत अच्छा जो ये भी प्रदेश सरकार द्वारा कृषि विभाग के माध्यम से चलाया जा रहा है और इसका भी किसान भाई जो है हमारे इस ज़िले में बहुत लोगों ने लाभ लिया है। और जिन किसान भाइयों को अभी आवश्यकता है तो अपना नाम उप संभागीय कृषि प्रसार अधिकारी कार्यालय के माध्यम से नोट करा दें और आने वाले समय में जैसे ही ये योजना में और इसके लक्ष्य आते हैं तो उनको भी इसमें सम्मिलित कर लिया जाएगा।
यहाँ डॉक्टर अनंत आपसे भी हम जानना चाहेंगे, क्योंकि इस बार के बजट में हमने देखा वित्त मंत्री ने जो बागवानी फसलें उसके उत्पादन को भी सराहा, तो क्या जो सौर ऊर्जा है और बागवानी फसलों की हम बात करें तो वहाँ भी इसका उपयोग हम कर सकते हैं अपनी लागत को कम करने में?
वर्मा जी सर ने भी बात कही है कि जो सौर ऊर्जा है उसके पंप लगा के जो है हम बिजली की जो आपूर्ति है उसका हम पूर्ति कर सकते हैं। तो मैं इसी में बता दूं, जो औद्यानिक फसलें हैं उसके लिए हम ड्रिप इरिगेशन, जिसे हम बूंद बूंद सिंचाई पद्धति कहते हैं, उसकी जो है प्रदेश सरकार द्वारा जो है 90% सब्सिडी पे जो है वो स्प्रिंकलर पाइप खेतों में बिछाए जा रहे हैं, जो औद्यानिक फसलों के लिए बहुत ही अच्छी पद्धति है। उससे जो है हमारी फसल का उत्पादन के साथ साथ हमारी कम से कम 50 से 70% पानी की बचत होती है। और यहाँ हमारे उत्पादन भी, चाहे हमारी वो सब्जी की बात हो, चाहे हमारे यहाँ तक कि हमने देखा है कि गन्ने में भी अगर हम टपक सिंचाई विधि का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी 15 से 20% गन्ने की उत्पादन जो है वो बढ़ जा रहा है और पानी की बचत भी हो जा रही है। और उसके साथ साथ जो हम फर्टिलाइज़र डालते हैं, जो उर्वरक डालते हैं, उसमें भी जो है उर्वरकों का जो है बचत होती है। तो वो हमारा कहीं ना कहीं जो है डबल इनकम में जो है फ़ायदा पहुंचा रही है।
मान लीजिए कि अगर 5 हार्स पावर का कोई सोलर फोटोवोल्टिक पंप है और उसका दाम अगर करीब 6 लाख रुपए है तो 6 लाख रुपए में से आप ये समझ लीजिए कि उसमें 4.5 लाख रुपए की छूट जो है हो जाएगी, किसान को खाली 1.5 लाख रुपए के आसपास जो है सब्सिडी देनी पड़ेगी। तो इसी तरह से 3 लाख हार्स पावर पर, 3 हार्स पावर पर भी है और 2 हार्स पावर पर भी जो है 75% की छूट जो है प्रदेश सरकार के द्वारा दी जा रही है।
तो देखिए, लगातार किसानों को और ज़्यादा प्रोत्साहित करने के लिए जो अनुदान है उसको भी बढ़ाया जा रहा है।
ये सोलर पैनल लगाना कोई किसान के लिए माध्यम नहीं है कि 90% पे मिल रहा है, 75% पे मिल रहा है। आपके कहने के आंकड़े के हिसाब से वो 75% है, मगर वो जो बचा 25% है, आप उसका अमाउंट लगाइए कि किसान को क्या वो 25% उसके पास है या वो उठा सकता है।
देखिए, इन किसानों के लिए आपने जो है एग्जेम्प्ट है वो भाई ये किसान के हिसाब से इनको वो मिलता है, ये ट्यूबवेल कनेक्शन मिलता है। संहिता 2016 में आप लिखा है उसमें कि ये मत्स्य पालन किसान उसके कृषि किसान उसमें आ गया है, कृषक अगर संहिता 2016 आप देखेंगे, आप बुकलेट है वो, तो ये जो मत्स्य पालन उसमें आ चुका है। उसके बाद में विद्युत डिपार्टमेंट उसको एक्सेप्ट नहीं कर, बोलता है ये तो कॉमर्शियल है। जब ये यही तय नहीं हो पा रहा ये कॉमर्शियल है या किसान उसमें है, तो आप इसमें लिखा पढ़ी कीजिए कि भाई ये सुविधाएं जो है हम लोगों को जो है लखनऊ हाई कोर्ट तक जाना पड़ता है कि वहाँ के भाई इसमें आप ये उसमें जो है वो उसके डायरेक्शन देते हैं, तो इसमें आप लोग सहयोग कीजिए।
आपकी जो समस्याएं हैं, चाहे मत्स्य विभाग से हैं चाहे बिजली विभाग से हैं, वो ज़रूर हम प्रयास करेंगे कि उनको जो है ये समस्याएं आपकी फॉरवर्ड की जाएं।
मेरे अकेले नाम पे 12 बीघा ज़मीन है, ट्यूबवेल लगा हुआ है, 1400 रुपये, 1400 1300 कुछ बिल आता है। आप देखिए हिसाब लगा के 12 बीघे ज़मीन पे मैं 1400 रुपये पूरी साल का कितना क्या आमदन कर सकते हैं हम।
देखिए, जो छोटी खेत में आपका अंतः फसली खेती करके ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने वाले किसान, जिनको जो है पद्म भूषण अवार्ड भी मिल चुका है, वो भारत भूषण त्यागी जी हैं। सयाना बेटा गांव है उनका, सयाना में, बुलंदशहर ज़िले में लगता है। और अपने ज़िले में एक जिनको मैं जानता हूँ, वो सुराना गांव में प्रदीप यादव जी हैं, जो वो भी जो है अंतः फसली खेतों पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
जी बिल्कुल डॉक्टर वर्मा, जैसा आपने कहा कि जो विकल्प हैं वो हमारे पास हैं और एक सकारात्मक दिशा में हमें आगे बढ़ना होगा अगर हम चाहते हैं कि कम उपज में भी जोत हमारी जो छोटी है उसमें भी अगर ज़्यादा लाभ हमें लेना है। विकल्प के तौर पर अगर हम सहफसली खेती करते हैं, पशुपालन में आगे बढ़ें, मत्स्य पालन क्षेत्र ऐसे हैं कि जहाँ पर हम खेती के साथ अतिरिक्त आमदनी ले सकते हैं और अपनी आमदनी को दोगुना कर सकते हैं। फिलहाल चौपाल चर्चा में वक्त हो चला आप सभी से विदा लेने का। अगले अंक में पहुंचेंगे किसी नए गाँव में, नई योजनाओं पर करेंगे चर्चा। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।